हेलो बच्चों, नीट एमसीक्यू सीरीज में आपका स्वागत है। हमारे पास एक क्वेश्चन है जो आया था नीट 2016 में, तो चलिए क्वेश्चन पढ़ेंगे। Embryo with more than 16 blastomere form due to in vivo fertilization is transferred into. जो हमारा एम्ब्रियो होता है जिसके अंदर 16 से ज़्यादा ब्लास्टोमियर्स होते हैं, जो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन की वजह से बना होता है, उसको हम कहाँ डालते हैं? तो एनसीईआरटी रेफरेंस को देख सकते हैं, ये इसके अंदर देखेंगे जो मैंने रेड से अंडरलाइन किया हुआ है, embryos with more than 8 blastomere, हमारा क्वेश्चन कह रहा है 16, तो 8 से ज़्यादा 16 भी हो सकता है, into the uterus IUT to complete its further development. यानी एम्ब्रियो जो इसके अंदर 8 से ज़्यादा ब्लास्टोमियर है उसको हम यूट्रस के अंदर ट्रांसफर कर सकते हैं ताकि वो फर्दर ग्रो कर सके। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमें मिल चुका है, ए ऑप्शन हो जाएगा यूट्रस, तो उसको मार्क कर देते हैं। तो thanks for watching, please like share and subscribe for more video. Hello बच्चों, नीट एमसीक्यू सीरीज में आपका स्वागत है। हमारे पास एक क्वेश्चन है जो आया था 2015 में, तो चलिए क्वेश्चन पढ़ेंगे। A childless couple can be assisted to have a child through a technique called GIFT. The full form of this technique is. एक चाइल्डलेस कपल जिसके पास कोई बच्चा नहीं है उसको भी बच्चा हो सकता है एक टेक्निक जिसका नाम है गिफ्ट। उस गिफ्ट की फुल फॉर्म क्या है? तो एनसीईआरटी रेफरेंस देखेंगे। इसके अंदर जो मैंने येलो से अंडरलाइन किया हुआ है उसके अंदर देखते हैं गिफ्ट की फॉर्म है गैमीट इंट्रा फैलोपियन ट्रांसफर। तो देखते हैं ऑप्शन में से कौन कौन सा है। ए ऑप्शन है हमारे पास gamete intra fertilization and transfer, तो गलत है। बी है germ cell internal fallopian transfer, तो ये भी गलत है। सी है गैमीट इनसेमिनेटेड फैलोपियन ट्रांसफर, तो ये भी गलत है। डी है गैमीट इंट्रा फैलोपियन ट्रांसफर। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमें मिल चुका है। गिफ्ट की फुल फॉर्म होती है गैमीट इंट्रा फैलोपियन ट्रांसफर। तो देखते हैं, तो डी को मार्क कर दिया। तो thanks for watching, please like share and subscribe for more videos. Hello बच्चों, नीट एमसीक्यू सीरीज में आपका स्वागत है। जो हमारे पास एक क्वेश्चन है जो आया था नीट 2013 में, चलिए क्वेश्चन पढ़ेंगे। The stage transfer into the uterus after induction of fertilization of ovum in the lab is. यानी जो हमारा कौन सी स्टेज है जो यूट्रस के अंदर ट्रांसफर की जाती है, तो ये देखते हैं। येलो वाला जो अंडरलाइन है zygote intra fallopian transfer and embryo with more than 8 blastomere is transferred into the uterus. यानी एम्ब्रियो जिसके अंदर 8 से ज़्यादा ब्लास्टोमियर है उसको यूट्रस के अंदर ट्रांसफर किया जाता है। तो देखते हैं ऐसा कौन सा ऑप्शन है। ऐसा कोई डायरेक्ट ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, तो इसलिए मैंने इसको सॉल्व करने के लिए एनसीईआरटी का एक और रेफरेंस दिया हुआ है। ग्रीन वाला है जो उसको पढ़ेंगे। The embryo with 8 to 16 blastomere is called morula. ये नहीं दिया गया है कोई भी ऑप्शन के अंदर कि 8 से ज़्यादा ब्लास्टोमियर की कोई भी बात की गई है, डायरेक्टली मोरूला लिख दिया गया है। और मोरूला क्या होता है, जिसके अंदर 8 से 16 ब्लास्टोमियर होते हैं जिस एम्ब्रियो के अंदर, उसको हम मोरूला कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर मोरूला हो जाएगा, क्योंकि 8 से ज़्यादा ब्लास्टोमियर वाली स्टेज को ही हम यूट्रस के अंदर ट्रांसफर करते हैं। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, सी इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। तो thanks for watching, please like share and subscribe for more videos.